हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है यूबॉर्न अकेडमी में। जैसे कि हम पहले बता चुके हैं कि हम इस चैनल में कक्षा छः से कक्षा दस तक की साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। क्लास नाइन्थ के अंतर्गत साइंस का थर्ड चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है Atoms And Molecules, परमाणु और अणु। आज की इस वीडियो में हम फॉर्मूले कैसे बनाए जाते हैं और उनके लिए क्या-क्या कंडीशंस हैं, कैसे उसको राइट किया जाता है, तो उसके बारे में जानकारी लेंगे। जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरी वीडियो मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं Atoms And Molecules Part-7, formula of a simple compound. सरल यौगिक को कैसे सूत्र को हम राइट करते हैं तो उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। The simplest compounds which are made up of two different elements are called binary compounds. दो भिन्न भिन्न तत्वों से निर्मित सरलतम सिंपलेस्ट कंपाउंड्स को हम द्विअंगी यौगिक कहते हैं, बाइनरी कंपाउंड्स। बाइनरी कंपाउंड को हिंदी में क्या बोला हमने, द्विअंगी यौगिक से जाना जाता है इसको। दो तो कम से कम होंगे ही, जैसे NaCl कहा तो इसमें दो एलिमेंट तो है ना, दो एटम तो है इसमें, एक सोडियम है दूसरा क्लोराइड है, तो कम से कम दो एटम तो चाहिए ही किसी कंपाउंड को फॉर्म करने के लिए। Valencies of some ions are given in table 3.6। You can use these to write formula of compounds. ठीक है, इससे पहले जो वीडियो था उसमें हमने वैलेंसी के बारे में जाना था। ठीक है, जैसे हमने कहा फॉस्फेट, तो फॉस्फेट की वैलेंसी कितनी थी, PO4 3 negative. ठीक है, सल्फेट कहा तो सल्फेट SO4 2 negative, तो ये एलिमेंट की वैलेंसी थी। कैल्शियम कहा तो Ca2 positive, calcium की वैलेंसी थी। तो इस ढंग से जो डिफरेंट एलिमेंट थे उनकी वैलेंसी के बारे में हमने जानकारी ली थी। You can use this to write formula for compound. ठीक है, इन वैलेंसीज का उपयोग करके आप किसी भी कंपाउंड के फॉर्मूले को राइट कर सकते हैं। ठीक है, उनमें क्या क्या एलिमेंट है आपको पता चल जाए, एटम क्या है उनको पता चल जाए, तो आप उस फॉर्मूले को आसानी से लिख सकते हैं। While writing the chemical formula of a compound for compound, we write the constituent elements and their valencies as shown below. ठीक है, आणविक यौगिकों के सूत्र लिखते समय हम पहले संघट्य तत्वों की प्रतीक लिखकर उनकी संयुक्ता लिखते हैं। देखिएगा कैसे इसको राइट किया गया है। Then we must cross over the valencies of the combining atoms. उसके बाद हम परमाणु की संयुक्ता को क्रॉस करके, ठीक है, उसके अणुसूत्र को राइट करते हैं। उसका जो एक्चुअल फॉर्मूला है उसको राइट किया जाएगा। देखिएगा examples, formula of hydrogen chloride. ठीक है, हाइड्रोजन क्लोराइड का फॉर्मूला कैसे लिखते हैं हम इसको देख रहे हैं। देखो यहाँ पर तो हमने एक्चुअली जो वो क्रॉस वाले थे उसको हम लिख नहीं पाए, तो मैं इसको यहाँ पर दिखाता हूँ कैसे लिखा जाता है। हाइड्रोजन का सिंबल क्या होता है, एच। हाइड्रोजन का सिंबल क्या होता है, एच। और क्लोराइड का जो सिंबल होता है वो क्या होता है, Cl। Chloride का सिंबल क्या है, Cl। Hydrogen की वैलेंसी कितनी होती है, 1। हाइड्रोजन की वैलेंसी कितनी होती है, 1। कौन सी, plus one minus one, plus one. ठीक है, तो हाइड्रोजन की वैलेंसी 1 और क्लोराइड की वैलेंसी भी 1 होती है। अब देखो जो क्लोराइड की वैलेंसी है इसको यहाँ लिखा जाएगा, ठीक है, और जो सी एल होगा उसको हम इस ढंग से लिखेंगे। तो दोनों पे क्या है, वन वन है, दोनों की वैलेंसी एक ही है। तो हम सिंपल भाषा में जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल था या हाइड्रोजन क्लोराइड है उसको हम एच सी एल लिख देंगे, ठीक है, यानी एच बी वन है और सी एल भी कितना है वन, तो H one C L one, तो वन को तो हम वैसे भी कोई नहीं जानेंगे, तो इसको सिंपली भाषा में क्या लिख देंगे हम, एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को इस ढंग से लिखा जाएगा, ठीक है। तो सिंपलेस्ट वे में उसको लिख सकते हैं। फॉर्मूला ऑफ हाइड्रोजन सल्फाइड, अगर हमें हाइड्रोजन सल्फाइड का लिखना होगा फॉर्मूला तो कैसे लिखेंगे हम, हाइड्रोजन का सिंबल क्या होता है एच, सल्फर का सिंबल क्या होता है एस। हाइड्रोजन की वैलेंसी कितनी होती है वन, सल्फर की वैलेंसी कितनी होती है टू, ठीक है, तो टू को हम इधर लिख लेंगे अब, ठीक है, और वन को हम यहाँ लिख देंगे। तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या लिखा जाएगा, एच टू और S one, H two S one, one नहीं लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारे पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, सिंपली एच टू एस, क्या बन जाएगा, H two S, hydrogen sulphide का फॉर्मूला लिखा जाएगा। समझ गए ना, हाइड्रोजन की वैलेंसी कितनी थी, संयुक्तता वन थी, सल्फर की संयोजकता टू, टू थी, दोनों को क्रॉस ओवर किया हमने, एक दूसरे को कट किया, तो हम इस ढंग से फॉर्मूला लिख के बना हमारे पास H two S, hydrogen sulphide. दूसरा हमारा formula of carbon tetrachloride, carbon tetrachloride में कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है चार, सी एल की वैलेंसी कितनी होती है वन, तो ये चार था हमारे पास और ये कितना है वन, तो ये इधर आ जाएगा और ये इधर चले जाएगा, ठीक है। तो हम फॉर्मूला क्या लिखेंगे, C one H four, sorry C L, C one C L four, chlorine है ना हमारे पास, कार्बन टेट्राक्लोराइड है, तो C one C L four, one को तो हम नहीं लिखते हैं, तो क्या लिखेंगे simply C C L four. तो ये क्या हमारे पास कार्बन टेट्राक्लोराइड, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या बना हमारे पास सी सी एल फोर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कुछ एलिमेंट, कुछ एलिमेंट को आपस में कंबाइन किया तो कंपाउंड कैसे बना, यौगिक कैसे बने, तो उसके बारे में जानकारी लेंगे। The formula of ionic compounds are simply the whole number ratio of the positive और negative ions in the structure, ठीक है। अगर हम आयनिक कंपाउंड का फॉर्मूला लिखते हैं, ठीक है, अगर हम, अगर हम आयनिक कंपाउंड का फॉर्मूला लिखेंगे तो उसका सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो उसका पॉसिबल होना चाहिए, पॉजिटिव और नेगेटिव आयन का होल नंबर रेशियो लिखा जाता है। For magnesium chloride we write the symbol of cation M G two positive firstly followed by the symbol of anion C L negative, then their charge are crossed to get the formula. ठीक है, मैग्नीशियम क्लोराइड का अगर हमें सूत्र लिखना है तो मैग्नीशियम की वैलेंसी कितनी होती है, मैग्नीशियम का आयन क्या है एम जी टू पॉजिटिव और क्लोराइड का आयन क्या है सी एल नेगेटिव, ठीक है। तो उसको हम पहले राइट कर लेंगे जस्ट, ठीक है। हमने क्या लिखा एम जी लिखेंगे और सी एल लिखेंगे, उसके बाद क्या करेंगे हम दोनों के चार्ज को, ठीक है, चार्ज जो आवेश वैलेंसी होगी उसको हम क्रॉस कर लेंगे। देखो एम जी लिखा हमने, एम जी और सी एल, ये हमने राइट कर लिया। अगर मैग्नीशियम क्लोराइड का अगर हमें फॉर्मूला लिखना है तो हमने क्या लिखा है, M G C L. Magnesium की वैलेंसी कितनी होती है, प्लस टू। मैग्नीशियम की वैलेंसी कितनी होती है, प्लस टू, और क्लोराइड की वैलेंसी कितनी होती है, माइनस वन। ठीक, क्लोराइड की वैलेंसी कितनी होती है, माइनस वन। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, ये चार्ज इधर आएगा और ये चार्ज इधर जाएगा। वैसे जैसे हम इससे पहले क्रॉस करते थे तो पहला वाला चार्ज दूसरे पर, दूसरे का चार्ज पहले पे, तो एम जी कितना है वन लिख देंगे और सी एल कितना हो जाएगा टू। तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, M G C L two. तो इस ढंग से हम मैग्नीशियम क्लोराइड का फॉर्मूला सिंपली राइट कर सकते हैं। ठीक है, कोई ज़्यादा टफ नहीं है, सिंपल भाषा में एम जी के सी एल टू बन जाएगा। ठीक है, to get formula, formula of magnesium chloride, magnesium chloride का फॉर्मूला क्या होगा, M G C L two कैसे बना, एम जी इसकी दो वैलेंसी थी, सी एल इसकी एक वैलेंसी है, ये इधर आ जाएगा और ये इधर चले जाएगा, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, M G C L two. दस, in magnesium chloride there are two chloride ions for each magnesium ions. ठीक है, इस प्रकार देखते हैं कि मैग्नीशियम क्लोराइड के अणु में दो क्लोराइड आयन प्रत्येक मैग्नीशियम आयन के लिए होता है। The positive and negative charge must balance each other and the overall structure must be neutral. इसमें क्या होगा, जो धनात्मक और जो ऋणात्मक आवेश था उन दोनों ने एक दूसरे को क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया, कैंसिल आउट कर दिया, एक दूसरे को उसके चार्ज को क्या कर दिया, निरस्त कर दिया, और जो सूत्र है वो अपने आप में क्या हो गया, न्यूट्रल। जो कंपाउंड होगा अपने आप में क्या हो जाएगा, neutral. Note that in the formula the charge on the ions are not indicated. ठीक है, थोड़ा याद रखिएगा कि जब भी हम फॉर्मूला को लिखते हैं तो, तो उसके सूत्रों में, उनके फॉर्मूले में आयंस जो होंगे उन पर कोई भी आवेश नहीं लिखा जाता है, उन पर कोई भी आवेश को हम नहीं दर्शाते। ठीक है, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। Some more examples, formula of aluminium oxide. Aluminium oxide का फॉर्मूला क्या होता है, A L two O three. ठीक है, तो ए एल की वैलेंसी कितनी होती है, ए एल थ्री वैलेंसी होती है, ऑक्सीजन टू वैलेंसी होती है। ठीक है, एल्यूमिनियम की वैलेंसी कितनी है, ए एल का पे कितना आवेश होता है, प्लस का टू, ए एल पे कितना कह रहे हैं हम, प्लस का टू आवेश, पॉजिटिव चार्ज, और सी एल पे कितना होता है, माइनस का टू। ठीक है, तो प्लस का हो गया और ये माइनस का हो गया। अब इसको हम इसको इधर ले लेंगे और इसको इधर ले लेंगे, तो चार्ज क्या बन जाएगा हमारे पास, फॉर्मूला क्या बन जाएगा, A L two O three. तो इस ढंग से हमारे पास सिंपल फॉर्मूला हो जाएगा एल्यूमिनियम ऑक्साइड का। Formula of calcium oxide, calcium oxygen, calcium में प्लस टू चार्ज, ऑक्सीजन पर माइनस टू चार्ज, ऑक्सीजन पे कितना, माइनस टू चार्ज, ये इधर आएगा, ये इधर आएगा, तो C A two O two लिखेंगे हम, टू से टू क्या हो जाएगा कट, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा हमारे पास कैल्शियम ऑक्साइड का, सिंपली सी ए ओ, तो ये क्या होगा कैल्शियम ऑक्साइड। सिंपल हम इसको राइट कर सकते हैं। तो हमने देखा कि यहाँ पर कैसे कैल्शियम को ऑक्सीजन के साथ, देखो दोनों पर प्लस कितना चार्ज था, बराबर है, तो ये दोनों का चार्ज क्या है, बराबर, तो इस ढंग से हम इसको राइट करते हैं। Formula of sodium nitrate, sodium की वैलेंसी कितनी होती है, सोडियम की वैलेंसी प्लस वन, और नाइट्रेट की वैलेंसी कितनी होती है, माइनस वन। सोडियम की वैलेंसी कितनी है, प्लस वन, और नाइट्रेट की वैलेंसी कितनी है, माइनस वन। तो एन ए लिखा हमने, एन ओ थ्री लिखा, नाइट्रेट ये होता है अपने आप में, ये प्लस वन होता है, ये माइनस वन होता है, इसको हम इधर लिखेंगे, इसको इधर लिखेंगे, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, N A N O three. तो ये पॉलीएटॉमिक आयन हमने इसको इस ढंग से राइट कर सकते हैं, सोडियम नाइट्रेट। उसके अलावा हमारे पास दूसरा आइटम क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को C A O H, C A पर प्लस टू चार्ज होता है, ओ एच पर माइनस वन चार्ज होता है, इसको हम इधर लेंगे और इसको हम यहाँ लिखेंगे। अब देखो इसको लिखते समय आपको पता होना चाहिए इसको कैसे लिखा जाएगा, ब्रैकेट का यूज कहाँ पर करेंगे और इसको कैसे लिखेंगे। सी ए तो लिख दिया हमने, सी ए के साथ वन है, इसको लिख दिया। ओ एच, ओ एच जो लिखेंगे उसको आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक ब्रैकेट यूज करना पड़ेगा, ऐसे लिखेंगे तभी ये सही होगा। अगर आपने इसको ऐसे लिख दिया, देखो यहाँ पर सी ए लिखा, ओ एच टू कर दिया, ओ एच टू कर दिया, तो ये टू किसको रिप्रेजेंट करेगा, केवल हाइड्रोजन के दो एटम को रिप्रेजेंट करेगा, जबकि ऑक्सीजन भी है ना, इस फॉर्मूले में हाइड्रोक्साइड आयन कितना होता है, ओ एच पूरा हाइड्रोक्साइड आयन होता है। अगर आपने सी ए ओ एच टू लिख दिया तो इसका मतलब क्या होगा, हाइड्रोजन दो हो गए, ऑक्सीजन तो एक ही लिया ना आपने, तो ये इस ढंग से गलत हो जाएगा। तो आपको लिखना क्या है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है। तो इस ढंग से आप इसको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को राइट कर सकते हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला ऑफ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पर लिखा हुआ है। Note that the formula of calcium hydroxide is C O H का whole twice and not C O H का होल ट्वाइस, इसको मैं बता चुका हूँ। We use brackets when we have two or more of the same ions in the formula. जब हमारे पास क्या होंगे, दो या दो से अधिक आयन एक जैसे होंगे तो उस समय हम ब्रैकेट का यूज करेंगे। Here the bracket around O H with a subscript two indicates that there are two hydroxide ion join to one calcium ion, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या लिखा, ब्रैकेट के बाहर से दो इंडिकेट लिखा हुआ है, दो सबस्क्रिप्ट लगा हुआ है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि हाइड्रोक्साइड आयन कितना है यहाँ पर दो और कैल्शियम आयन कितना है यहाँ पर एक। तो एक कैल्शियम आयन के लिए दो हाइड्रोक्साइड आयन क्या होंगे, रिक्वायर्ड होंगे। एक कैल्शियम आयन के लिए दो हाइड्रोक्साइड आयन क्या होंगे, रिक्वायर्ड होंगे। In other words there are two atoms each of oxygen and hydrogen in calcium hydroxide. दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन प्रत्येक के दो दो परमाणु उपस्थित है। ठीक है, हाइड्रोजन कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना तो उसमें क्या होंगे, कैल्शियम का भी, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के दो दो परमाणु उपस्थित होंगे। अगला हमारे पास फॉर्मूला है, formula of sodium carbonate. Sodium carbonate N A two C O three एक फॉर्मूला होता है, ये हमने लिखा हुआ है। देखो इसको कैसे लिखेंगे हम, सोडियम की वैलेंसी कितनी होती है, plus one carbonate, C O three, C O three की वैलेंसी कितनी होती है, माइनस टू, तो ये इधर आ जाएगा और ये इधर आ जाएगा, तो क्या बनेगा formula, N A two C O three. ठीक है, तो सोडियम कार्बोनेट को हम N A two C O three के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो सिंपली आप इसको इस ढंग से राइट कर सकते हैं, कोई ज़्यादा टफ नहीं है। In the above examples brackets are not needed if there is only one ion present. देखो यहाँ पर क्या था, सोडियम का एक ही एटम था, ठीक है, सोडियम एक जैसे ही है ना, तो देखो OH था तो OH में क्या थे, दो अलग अलग एटम थे, एक ऑक्सीजन एटम था, एक हाइड्रोजन एटम था, जबकि यहाँ पर क्या है, एक ही एटम है सोडियम। तो अगर एक ही एटम होगा, इस तरीके से एक ही एटम होगा, तो उसमें हमें टू लिखने, ब्रैकेट लगाने की, ऐसे ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप सिंपली क्या लिख सकते हैं, N A two C O three write कर सकते हैं। ठीक है, formula of ammonium sulphate, ammonium sulphate देखो अमोनियम आयन है, इसकी वैलेंसी प्लस वन होती है, सल्फेट आयन है, इसकी वैलेंसी माइनस टू होती है, तो ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर। तो अब देखो इसको कैसे लिखेंगे, तो इसके बारे में देखता हूँ। देखो अमोनियम सल्फेट है तो अमोनियम में, अमोनियम जो आयन है, अमोनियम जो आयन है उसमें कितने, देखो एन एच फोर था, हम यहाँ पर ब्रैकेट क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर एक सोडियम एटम है और एक हाइड्रोजन एटम है, तो दो अलग अलग एटम है, तो तब जाके हमने यहाँ पर एक ब्रैकेट का यूज किया। अब देखो सल्फेट की बात करेंगे तो सल्फेट है एस ओ फोर, ठीक है, तो यहाँ पर देखो हम ब्रैकेट नहीं लगा रहे हैं क्योंकि सल्फेट एस ओ फोर अपने आप में एक ही एटम, एक ही पॉलीएटॉमिक आयन है, तो इस ढंग से हम क्या करेंगे, इसको राइट कर सकते हैं। अमोनियम सल्फेट का फॉर्मूला हमने राइट कर लिया। फॉर्मूला यूनिट मास, ठीक है, यहाँ पर इससे पहले क्या देखा हमने ये वाला कंपाउंड देखिए, तो अब क्या हमारे पास फॉर्मूला यूनिट मास, ठीक है, जिस फॉर्मूला यूनिट मास कैसे निकालता हूँ, ठीक है, तो उसके बारे में हम यहाँ पर जानकारी लेंगे। ठीक है, सूत्र इकाई द्रव्यमान, ठीक है, एटॉमिक मास में फॉर्मूला एटॉमिक मास को हम कैसे लिखते हैं, तो उसके बारे में हम यहाँ पर जानकारी ले रहे हैं। The formula unit mass of a substance is sum of the atomic masses of all atoms in a formula unit of a compound. ठीक है, किसी पदार्थ का सूत्र इकाई द्रव्यमान उसके सभी संघटक परमाणु के परमाणु द्रव्यमानों का योग होता है। Formula unit mass is calculated in the same manner as we calculate the molecular mass. ठीक है, फॉर्मूला यूनिट मास को भी उसी तरीके से कैलकुलेट किया जाता है जिस तरीके से हम मॉलिक्यूलर मास आणविक द्रव्यमान को कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, देखो मैं आणविक द्रव्यमान कैसे कैलकुलेट करें उसके बारे में एक एग्जांपल बताता हूँ। H two O, H two में हाइड्रोजन का मास कितना है एक, ऑक्सीजन का मास कितना है सिक्सटीन। तो हम एच टू का मोलर मास कैलकुलेट करेंगे तो कितना लिखेंगे, हाइड्रोजन के एटम कितने हैं, एच टू फॉर्मूला हमारे पास याद रखिएगा, एच टू था। हाइड्रोजन का मास कितना बताया मैंने एक, ऑक्सीजन का मास कितना बताया सिक्सटीन, तो हाइड्रोजन के एटम कितने हैं यहाँ पर दो, तो two into one, one hydrogen का मास हो गया, दो यहाँ पर हाइड्रोजन के एटम हो गए, वन क्या हाइड्रोजन का द्रव्यमान है और दो क्या हाइड्रोजन के एटम है, यहाँ पर टू है ना, प्लस सिक्सटीन, तो कितना हो जाएगा two plus sixteen is equal to eighteen. तो ये ऑक्सीजन का क्या होगा एटॉमिक मास, नहीं सॉरी वाटर मॉलिक्यूल का एटॉमिक मास हम कैलकुलेट किया। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड था सी ओ टू, तो सी ओ टू में कार्बन कितना होता है बारह, एक ही एटम है तो बारह गुणा एक करेंगे तो बारह कम बारह होगा, twelve into one equal to twelve होगा, प्लस ऑक्सीजन के एटम कितने हैं यहाँ पर टू, और एक एटम का कितना होता है सिक्सटीन, तो कितना हो गया twelve plus thirty two is equal to कितना हो जाएगा फोर्टी फोर। तो कार्बन डाइऑक्साइड का मास कितना आ जाएगा फोर्टी फोर। तो इस ढंग से हम क्या कर सकते हैं, जो भी एलिमेंट होगा उसका मॉलिक्यूलर मास को हम कैलकुलेट कर सकते हैं। इसी तरीके से फॉर्मूला, फॉर्मूला यूनिट जो मास होगा, ठीक है, इकाई द्रव्यमान जो भार होगा उसको भी हम कैलकुलेट कर लेंगे। अभी मैं बताऊंगा एग्जांपल। तो only difference is that we use the word formula unit for those substances whose constituent particles are ions. तो फार्मूला यूनिट मास हम केवल उनके लिए करते हैं जिनके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होते हैं, आयंस होते हैं। ठीक है, हैज फार्मूला कैलकुलेट करने का एक ही तरीका है, जब कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होंगे, आयंस होंगे, तो उस स्थिति में, ठीक है, जब कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल क्या होंगे, आयंस, तो उस स्थिति में इसको यूज किया जाएगा। ठीक है, उस स्थिति में इसको हम यूज करेंगे। अभी बताते हैं आगे देखो। For example sodium chloride as discussed above has a formula unit NaCl। Sodium chloride का सूत्र क्या है, NaCl। Its formula unit mass can be calculated as, इसका जो फार्मूला यूनिट मास है, ठीक है, सूत्र द्रव्यमान जो भार है उसको हम कैसे ज्ञात करें तो उसको देखिएगा। NaCl, Na का कितना है, एक एटम है, NaCl, Na का कितना एटम है, एक, तो क्या किया हमने, Na one into twenty three, और एक एटम का मास कितना होता है ट्वेंटी थ्री, तो हमने क्या लिखा one into twenty three plus one into thirty five point five, thirty five point five किसका है, एक क्लोराइड एटम का मास है। ठीक है, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव एक क्लोराइड एटम का क्या होगा मास, तो हमने एक क्लोराइड एटम का मास लिखा, तो दोनों को हमने ऐड किया तो कितना हो गया fifty eight point five U unified हो गया। दूसरा calculate the formula unit mass of calcium chloride, calcium chloride का मास कैलकुलेट करेंगे तो atomic mass of calcium plus two into atomic mass of chloride. तो हमारे पास क्या बनेगा, एटॉमिक मास कैल्शियम का कितना होता है चालीस, और प्लस कैल्शियम के एक ही एटम है यहाँ पर, तो वन इंटू फोर्टी कर देंगे, plus two into thirty five point five, टू क्यों किया? क्योंकि क्लोरीन के कितने एटम है यहाँ पर? दो। क्लोरीन यहाँ पर दो एटम है ना, तो तब जाके हमने two into thirty five point five किया। तो अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास? वन हंड्रेड इलेवन, यानी एक सौ ग्यारह। एक सौ ग्यारह यूनिफाइड क्या होगा? कैल्शियम क्लोराइड का मोलर मास होगा। ठीक है, तो इस ढंग से हम इसको याद कर सकते हैं। जैसे हमारे पास कैल्शियम ऑक्साइड है, कैल्शियम ऑक्साइड को कैलकुलेट करेंगे तो कैल्शियम का कितना हो गया चालीस, ऑक्सीजन का कितना हो गया सिक्सटीन, तो चालीस और सोलह कितना हो गया फिफ्टी सिक्स। तो कैल्शियम ऑक्साइड का मॉलिक्यूलर फार्मूला मास यूनिट कितना हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, छप्पन के बराबर इसका फार्मूला मास हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने कैसे जो मॉलिक्यूलर मास है और कैसे फॉर्मूला जो मास है, फार्मूला यूनिट मास और मॉलिक्यूलर मास को कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो उसके बारे में जानकारी ली। इसके बाद जो अगला वीडियो आएगा उसमें हम एन, मोल कंसेप्ट, ठीक है, लास्ट वीडियो होगा इस चैप्टर का, तो मोल कंसेप्ट के बारे में जानकारी लेंगे, क्योंकि मोल कंसेप्ट अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मोल कंसेप्ट को कैसे कैलकुलेट करते हैं या कैसे उसको डिफाइन करते हैं, तो ये आपके लिए अगला जो वीडियो होगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। Thank you. वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।